नमस्ते, Simply Cook में आपका स्वागत है आज एक और रेसिपी में मैं शेयर करने आई हूँ तो चलिए देख लेते हैं कि आज मैं क्या बनाऊंगी आज मैं बनाने वाली हूँ छीम पातुरी जो कि बेंगॉलियों के घर में बहुत फेमस एक डीश है एकदम वेच रेसिपी है ये चीम को हिंदी में सेमी कहा जाता है चलिए देखते हैं कि इसकी बनाने की विधी यहाँ पर मैंने कड़ाई में मस्टर डॉयल लिया है उसमें मैंने करीबन एक चमच जीरा एट कर दिया है जीरा जैसे ही थोड़ा सा फ्राय हो जाए उसके बाद हम इसमें चॉप्ट किये यह प्यास जो है वो थोड़े जादा मात्रा में लगता है इसलिए हम यहाँ पर करीबन मैंने चार से प्यास को कट करके इसमें एट कर दिये हैं प्यास को अब हम थोड़ा सा अच्छे से भून लेंगे और यह रेसी भी बनाते समय हमें फ्लेम को हमेशा हाई रखना होता है तब ही यह जो चीम पातुरी है यह बहुत अच्छा बनता है हम इसे अच्छे तरीके से फ्राइ कर लेंगे प्यास को जब तक की प्यास का रंग थोड़ा सा बदल ना जाए तब तक हम इसे करीबन दो मिनिट के लिए हाई फ्लेम में पहले फ्राइ कर लेते हैं यह रेसिपी बहुत ही सिम्पल लेकिन बहुत ही एक टेस्टी रेसिपी है इसे आप किसी राइस के साथ या फिल रोटी के साथ किसी के साथ भी यह आप खा सकते हो बहुत यर को अच्छी बनती है अब हम इसमें 20 से slice के हुए हमने यह हरी मिर्च इसमें add कर दिये हैं थोड़ा सा इसमें जो मिर्च है वो थोड़ा ज्यादा लगता है क्योंकि यह तीखा बनता है और यह बहुत ही tasty होता है इसमें थोड़ा सा sweetness और थोड़ा सा तीखा बनता है तो यह और भी ज्यादा पाल के रखा है जितना आप कॉंटिटी में चेमी लोगे उससे डबल कॉंटिटी में आपको प्याज लेना होता है चेमी को मैंने पहले से थोड़ा सा नमक देखे पानी में उबाल लिया है अब हम इसमें चेमी देखे इसे अच्छे तरीके से फ्राइग कर लेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार हम इसमें नमक एट करेंगे और करीबन देख चमच हम इसमें हल्दी पावडर एट कर देंगे अब हम इसको अच्छे से चला लेते हैं थोड़े अच्छे तरीके से हम इसको भून लेंगे और मैंने जो कहा आप से कि इसे इस रेसिपी को बनाने के लिए फ्लेम को हमेशा ही हाई रखना होगा फ्लेम मत एकदम लो मत कीजिएगा क्योंकि यह जितना भूनेगा उतना ही यह स्वाधिस्ट बनेगा थोड़ा सा हल्दी कम लगा मुझे इसलिए मैंने थोड़ा सा हल्दी इसमें और थोड़ा सा एट कर लिया है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक शियर और कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे आने वाले और भी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके अब हम इसमें करीबन दो चम्मत जो है वो शुगर एड़ करेंगे इसमें जो मिठास और यह हरी मिच का जो तीखा पने बहुत अच्छा लगता है खाने में अगर आपको मिठा पसंद नहीं है तो आप थ थोड़ा सा मीठा बहुत ही अच्छा लगता है खाने में इसे हम 5-7 मिनिट के लिए हाई फ्लेम में इसी तरीके से पकाते रहेंगे और देखिए यह पक के बिल्कुल एकदम मिक्स हो जाएगा यह देखिए यह बिल्कुल रेडी हो चुका है भुनके अब हम इसको एक अलग से बोल में निकाल लेंगे आज की मेरी यह रेसिपी बस ही ही तक नेक्स रेसिपी लेके में बहुत जल्दाओंगे तब तक के लिए